For more Bollywood gossip, hit the bell icon and never miss an update from Bollywood Spy. सामान खान और काट्रीना कैफ Bollywood के वो कपल हैं, जिन्नोंने कभी भी पब्लिकली अपने रिष्टे को नाहीं कबूल किया और नाहीं इसे कोई नाम दिया. ये दोनों पहली बार 2004 में सल्मान खान के घर गैलक्सी अपार्टमेंट में मिले थे. उस दोरान काट्रीना और सल्मान खान की बेहने यासमीन कराची वाला के जिम में एक साथ वोक आउट किया करती थी. इसके बाद सल्मान और कट्रीना एक साथ कई फिल्मों में एक साथ दिखे जैसे पार्टनर, मैंने प्यार क्यों किया और युवराज जहाँ एक तरफ कट्रीना अपने प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ रही थी, वहीं सल्मान के साथ उनका रिष्टा खतम होने के कलगार पर आ चुका था बताय तो ये भी जाता है कि कट्रीना के किसी कोस्टार के साथ लिंक अप की खबरे सुनकर सल्मान ने उन पर हाथ तक उठा दिया था सिर्फ यही नहीं कट्रीना के जन्म दिन पर सल्मान और शारुक के उस घमासान को कोई कैसे भूल सकता है इन सारी बातों को लेकर कट्रीना सल्मान से बेहत खफा थी जब उन्होंने रनबीर कपूर के साथ अजब प्रेम की गजब कहानी और राजनीती साइन की जहां जब प्रेम की गजब कहानी में सल्मान एक एकेमियों में नज़र आकर फिल्म में रनबीर से कट्रीना को मिलने पर ये कहते दिखाई दिये अरे तू तो ऐसे डर के मिला रहा है जैसे मेरी गल्फरिंड को अपनी बता रहा है वहीं दूसरी और रियल लाइफ में राजनीती के सेट्स पर सच में रनबीर और कट्रीना करीब आ रहे थे जब ये बात मीडिया में फैली तब कैट और सल्मान का ब्रेक अप हो गया कई सालों तक इन दोनों में बाचीत बंद रही आखिर कार फिल्मेक था टाइगर के साथ ये दोनों फिर से एक साथ आए लेकिन तब भी रनबीर और कट्रीना की कहानी खतम नहीं हुई थी लेकिन फाइनली रनबीर के साथ कट्रीना के ब्रेक अप के बाद सल्मान ने एक बार फिर कट्रीना से दोस्ती कर ली और ये दोनो टाइगर सीरीज के दूसरे भाग टाइगर जिन्दा है के लिए एक साथ आए इस दोरान फिर से सल्मान और कट्रीना एक साथ वक्त बिताने लगे दोनों एक दूसरे का खयाल भी रखने लगे जहां एक बार फिर इन दोनों को लेकर मीडिया चर्चाएं शुरू हुई वही दोनों ने एक बार फिर फिल्म भारत के साथ एक साथ आने का फैसला लेकर इन अफवाओं को हवा दे दी अब ऐसे में ये देखना वाकई दिल्चस्प होगा क्या आखर ये दोनों जस्ट फ्रेंज रहते हैं या फिर इस कहाने के सब टाइटल्स में एवर आफ्टर लिखा जाता है